The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, मैं हूँ रंजीत झा और आप देख रहे हैं The Live TV. 2024 लोकसभा चुनाव नजदीक आते ही एक बार फिर से मस्जिद और मंदिर की सियासत शुरू हो गई है। इस बार महाराष्ट्र को निशाने पर लिया गया है। श्री गुफा छोड़ने वाले कोई और नहीं, भाजपा समर्थित मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं। दरअसल महाराष्ट्र में एक बहुत प्रसिद्ध दरगाह है, हाजी मलंग दरगाह, जिसे लोग प्यार से मलंग बाबा का दरगाह भी कहते हैं। अब इसे एकनाथ शिंदे ने मंदिर बताया है। हालाँकि इनके गुरु आनंद दिघे ने भी 1980 में ही इसे मंदिर बता दिया था, लेकिन इस दरगाह की खूबसूरती ऐसी है कि जहाँ धर्म परे हो जाता है। यहाँ हिंदू हो, मुसलमान हो, सबकी आस्था उतनी ही है। खुद एकनाथ शिंदे पिछली बार गए थे चादर चढ़ाने के लिए, लेकिन अब इन्हें मंदिर नजर आता है। और उस वक्त किसी ने शायद ध्यान नहीं दिया होगा कि उन्होंने भगवा चादर चढ़ाई थी और यह बताने की कोशिश की कि यह दरगाह नहीं, दरअसल मंदिर है। अब आश्चर्य है कि देश में जब भी चुनाव आता है तो इस तरीके से किसी विवादित मुद्दे को उखाड़कर बीजेपी या उनके सहयोगी माहौल बनाने की कोशिश करते हैं ताकि हिंदुओं के वोट बैंक को साध सकें। जिस हाजी मलंग दरगाह की बात हो रही है, ये दरगाह जिस ट्रस्ट के तहत चलता है, जो इसका पूरा ऑपरेशन देखते हैं, वो खुद हिंदू है। अब यहाँ से जब यह श्रीगुफा छोड़ा गया है तो उन्होंने भी हैरानी जताई है। हम पूरी रिपोर्ट आपको दिखाएँगे, पहले अपने स्क्रीन पर यह तस्वीर देख लीजिए। यह है महाराष्ट्र का हाजी मलंग दरगाह, यानी हाजी बाबा का, यानी मलंग बाबा जिस जिन्हें प्यार से लोग कहते हैं, वो दरगाह है। अब यहाँ पर मंदिर होने का दावा क्यों किया गया, जबकि सब कुछ बहुत ही प्रेम से, सौहार्दपूर्ण तरीके से यहाँ चलता रहा है। आज से नहीं, बहुत पहले से, बारहवीं शताब्दी से भी पहले से बताया जाता है। ये बहुत ऐतिहासिक है और इसको लेकर अब विवाद छेड़ने की जरूरत क्या है? क्या बहस का यह मुद्दा हो सकता है इस वक्त? अगर हो रहा है तो निश्चित तौर पर यह राजनीति है। यहां पर न्यूज 24 ने लिखा भी है, महाराष्ट्र हाजी मलंग दरगाह के मंदिर होने का दावा, सीएम शिंदे बोले हम इसे जल्द मुक्त कराएँगे। यानी कि ये क्या एकदम गुलामी में है क्या मंदिर जो इन्हें मुक्त कराएँगे आप? इस समाज में हिंदू मुस्लिम करने के अलावा भी कोई बड़ा मुद्दा है या नहीं? हम इसी में उलझे रहे। क्या शिक्षा, बेरोजगारी, महँगाई, ये स्वास्थ्य, ये क्या बड़े मुद्दे नहीं हैं इस देश में? यहाँ पर हर वक्त धर्म की सियासत क्यों होती है? ये सवाल लोग पूछने भी लगते हैं। अब इस हाजी मलंग दरगाह के इतिहास से लेकर वर्तमान तक की जो स्थिति है, उसे जानने के बाद हर कोई कहेगा कि यहाँ विशुद्ध राजनीति हो रही है, क्योंकि इस पर कभी विवाद था ही नहीं। जब इस दरगाह के देखरेख की ज़िम्मेदारी किसी हिंदू भाई को मिली हुई है तो कभी किसी मुस्लिम भाई ने इस पर आपत्ति तक नहीं जताई। और आज इस दरगाह को मंदिर बताकर उसके मुक्ति की बात करके, मलंग बाबा को मलंग गार्ड का नाम दे करके जो आप कह रहे हैं, आखिर क्यों कह रहे हैं? मकसद क्या है? मकसद सिर्फ़ इतनी है कि कैसे हम इसे हिंदुओं के मंदिर को बताकर हिंदुओं की भावनाओं को भड़काएँ और फिर वहाँ पर जो वो चाहते हैं वोट बैंक को एकत्रित करना। पोलराइजेशन की जब बात होती है, हिंदू मुस्लिम वोट पोलराइजेशन की, सिर्फ़ वही करना इनका टारगेट है। यहाँ देखिए, हिंदुस्तान ने लिखा है, महाराष्ट्र के हाजी मलंग दरगाह के मंदिर होने का दावा, एकनाथ शिंदे बोले जल्द मुक्त कराएँगे। थोड़ा रिपोर्ट में देखिए क्या लिखा हुआ है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने हाल ही में कहा था कि वह सदियों पुरानी हाजी मलंग दरगाह की मुक्ति के लिए प्रतिबद्ध है। दक्षिणपंथी समूह का दावा है कि यह एक मंदिर है। माथेरान पहाड़ी श्रृंखला पर एक पहाड़ी किला मलंगगढ़ है। इसके सबसे निचले पठार पर स्थित दरगाह में यमन के बारहवीं शताब्दी के सूफी संत हाजी अब्दुल रहमान की मौत की बरसी की तैयारी हो रही है। उन्हें स्थानीय रूप से हाजी मलंग बाबा के नाम से जाना जाता है। 20 फरवरी को उनकी बरसी मनाई जाएगी। शिंदे के बयान पर दरगाह के तीन सदस्यीय ट्रस्ट के दो ट्रस्टियों में से एक चंद्रहास केतकर ने कहा, जो कोई भी यह दावा कर रहा है कि दरगाह एक मंदिर है, वह राजनीतिक लाभ के लिए ऐसा कर रहा है। यह खुद उस ट्रस्ट के जो मेंबर हैं, उन्होंने कह दिया है कि इसे दरगाह और मंदिर के बीच में उलझाने वाले सिर्फ़ और सिर्फ़ राजनीति कर रहे हैं और कुछ भी नहीं है। क्योंकि ये पूरे एक वंश है, एक जनरेशन है जो लगातार इस दरगाह की रक्षा, देखरेख सब कुछ करता रहा है। और जब 20 फरवरी को बरसी मनाई जाएगी हाजी मलंग बाबा की, तो वहाँ पर इन लोगों ने मंदिर होने का शिगोफा छोड़ दिया है। इसको लेकर अब विवाद जो है एकदम से तय है, बहुत बड़ा बवाल करने की तैयारी है निश्चित तौर पर। शिंदे चाहते हैं कि किसी न किसी रूप में यहाँ पर वो अपने सियासी पैठ बना सके।
क्योंकि शिवसेना इससे पहले भी यह काम कर चुकी है और उस वक्त बताया जाता है कि बीस हजार शिव सैनिक जो है वो चले गए थे पूजा पाठ करने के लिए वहां पर मंदिर के तौर पर, और उद्धव ठाकरे भी गए थे, एकनाथ शिंदे भी होंगे। और जो बात होती है इतिहास से, ये लोग माहौल बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वहां जो विश्वास लोगों का है वो सिर्फ इस बात पर टिका हुआ है कि वो हाजी मलंग बाबा है, वो मुस्लिम है, हिंदू है, मंदिर है, दरगाह है, फर्क नहीं पड़ता, आस्था जुड़ी हुई है, ये महत्वपूर्ण है। लेकिन यहां विवाद खड़ा करने वाले विवाद खड़ा कर रहे हैं। अब देखिए, यहां पर एक स्पष्ट तौर पर बता देते हैं आपको, लिखा हुआ है कि उन्नीस सौ चौवन में दरगाह के नियंत्रण से संबंधित एक मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि दरगाह एक संरचना थी जिसे हिंदू या मुस्लिम कानून द्वारा शासित नहीं किया जा सकता है। यह केवल ट्रस्टों के सामान्य कानून द्वारा विशेष रीति रिवाजों के लिए शासित किया जा सकता है। नेता अब केवल अपने वोट बैंक को आकर्षित करने और एक राजनीतिक मुद्दा बनाने के लिए इसे उछाल रहे हैं। वहीं अभिजीत केतकर, जो ट्रस्टी परिवार से हैं, ने कहा कि हर साल हजारों भक्त अपनी मन्नत को पूरा करने के लिए मंदिर में आते हैं। लेकिन यहां पर सियासत करने वाले समय-समय पर चुनाव के वक्त मौका निकालते हैं और हिंदुओं की भावनाओं को भड़काकर उनके वोट बैंक को इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं। जरा सोचिए कि उस दरगाह के पास कोई चाय का दुकान लगाए हुए है, कोई ठेला रेड़ी लगाकर अपने जीवन यापन कर रहा है, उनसे भी बात करने की कोशिश की गई। उन्होंने जो बातें कही हैं, इसे अगर आप सुनेंगे तो इन राजनीतिज्ञों की मंशा को भी आप भांप जाएंगे। जरा देखिए क्या लिखा गया है। हिंदुस्तान ने ही जानकारी दी है, दरगाह के आसपास की राजनीति अब गर्म होने वाली है, लेकिन दरगाह के आसपास रहने वाले लोग काफी हद तक अप्रभावित हैं। प्रभात सुगवेकर का परिवार पीढ़ियों से मंदिर तक जाने वाली पहाड़ी पर एक छोटी सी चाय और नाश्ते की दुकान चला रहा है। उन्होंने कहा, ज्यादातर मुस्लिम श्रद्धालु दरगाह को हाजी मलंग बाबा के नाम से जानते हैं, जबकि हिंदू आनंद दीघे के यहां आने के बाद से इस स्थान को श्री मलंग घाट के नाम से जानते हैं। मेरे लिए बाबा और श्री मलंग दोनों एक ही भगवान हैं। उन्हीं की वजह से मेरे पास आजीविका का साधन है। मंदिर हो या दरगाह, यह मेरे लिए ज्यादा मायने नहीं रखता। धर्म से परे वहां के लोग कहते हैं कि हमारी रोजी रोटी चल रही है इससे, तो इससे बड़े आस्था और उनके आशीर्वाद की बात और क्या हो सकती है। इनके बावजूद यहां पर सियासत करने वाले अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं। देखिए, विवाद है कि ये लोग लगातार ऐसे शगुफे छोड़ते हैं जिससे सियासी हवा बदलने लगती है, नफरत की हवा बहाने की कोशिश की जाती है और यह विवाद जो है थमता नहीं है।
इस मंदिर का बहुत पुराना इतिहास है। हमने कहा कि बारहवीं शताब्दी से यह सिलसिला है, वहां पर बहुत कुछ है। इसके बावजूद ये लोग अगर ऐसा खेल कर रहे हैं, दरगाह को मंदिर बनाने की जिद लिए फिर से उत्तर प्रदेश की तरह महाराष्ट्र को भी उसी आग में झोंकने की कोशिश करना चाहते हैं, तो यकीन मानिए विशुद्ध राजनीति है और घिनौनी राजनीति इसे ही कहते हैं, जहां पर धर्म के नाम पर ही वोट मांगा जाता है। इस बार भी बीजेपी मुख्य एजेंडे के तौर पर राम मंदिर को ही भुनाना चाहती है और इस वक्त श्री मलंग बाबा इन्हें अब टारगेट किया जा रहा है। इनके दरगाह को मंदिर बताकर मुक्ति की बात कर एक मुख्यमंत्री ने ही जब ऐसी बात कह दी है तो बाकी का हिसाब छोड़ ही दीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The Live TV, सच सबसे आगे।